नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे किचन में। तो भाई आज तो बहुत ही एकदम नेक्स्ट लेवल की सब्ज़ी है और ये सबको बहुत पसंद आती है। इसे ना आप टिफ़िन में दे सकते हैं बच्चों के साथ या ऑफिस के समय भी टिफ़िन में ले जा सकते हैं। इसे दाल चावल के साथ भी खाएँगे और पराठे के साथ ये तो लगभग हर किसी को पसंद है। आलू को इस तरह से मोटा बहुत ज़्यादा नहीं, पतले पतले ऐसे पीस काट लेने हैं छील के। उसके बाद दो तीन पानी से हम धो लेंगे। यहाँ मैंने ले लिया है कढ़ाई और इसमें मैं डालूँगी एक टेबल स्पून तेल। बहुत ज़्यादा तेल हम नहीं डालेंगे, आपको ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। और तेल को गर्म होने देंगे। इसके बाद इसमें एक छोटा चम्मच हम जीरा डालेंगे और अगर आप जीरे के जगह मेथी डालेंगे तो वो भी बहुत अच्छी और सोंधी सोंधी लगती है। या फिर जीरा मेथी दोनों डाल सकते हैं इसमें। कुछ लोग मगरेला भी थोड़ा सा डालते हैं। और अब हरी मिर्च और इस तरह से पतली कटी हुई प्याज हम डाल देंगे। प्याज नहीं खाते तो आप प्याज अवॉइड कर दें, बिना प्याज के भी बहुत अच्छी बनती है। और इस टाइम पे हम बहुत ज़्यादा तेज़ आंच नहीं रखेंगे। तो इस तरह से हम प्याज को पका लेंगे। लगभग हल्का सा इसका कलर चेंज होना चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होने लगे तब तक इसे हमें पकाना है। तो यहाँ पे हमारी प्याज हो गई है। अब हम इसमें आलू डाल देंगे और इस तरह से चलाते हुए हमें भूनना है। बहुत ज़्यादा इसमें मसाले नहीं पड़ते, ना ही बहुत ज़्यादा ताम झाम पड़ता है, बहुत ही हल्का सा। इसमें आधा चम्मच हम हल्दी डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और इसे इस तरह से मिक्स कर देंगे। तो अगर आपके पास टाइम है तो इसे ऐसे ही खुले में चलाते हुए पकाएँगे तो गोल्डन कलर की एकदम क्रिस्पी सी बनेगी, बहुत ही टेस्टी लगती है। और अगर टाइम नहीं है तो बीच में थोड़ी देर आप आंच धीमी करके पाँच मिनट के लिए आप ढक सकते हैं और उसके बाद आप इसे खुले में इस तरह से पकाएँ। तो यहाँ पे सब कुछ हमने डाल दिया है, कुछ भी और नहीं डालेंगे हम और इसे धीमा करके हम ढक देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, एक बार और इसे चला देते हैं। और यकीन मानिए ये इतनी टेस्टी लगती है कि कोई भी ऐसा व्यक्ति आपको नहीं मिलेगा कि जिसे ये ना पसंद हो। बच्चे तो एकदम से, जो बच्चे खाना नहीं खाते ना, अगर आलू की भुजिया मिल जाए तो वो खाना भी बहुत आराम से खा लेते हैं। आलू तो सभी बच्चों का फेवरेट होता भी है। और थोड़ी देर हम और इसे ढक देते हैं।
अब हमारी ये लगभग लगभग पक गई है, लेकिन इसे धीमी आंच में ही पकाना। और ये देखिए ऊपर से गोल्डन ब्राउन भी होने लगी है। तो इस तरह से हम इसे चलाते रहेंगे और आंच को धीमी ही रखना है, तेज़ नहीं रखना। एक बार चेक कर लेते हैं। अभी इसमें थोड़ा टाइम है पकने में, अभी पका नहीं है। और नई फसल की आलू होती है तो वो और जल्दी पक जाती है। अभी इसे टाइम लगेगा, तो लगभग पाँच मिनट लगेंगे इसे। हम धनिया मिला देते हैं और इसे इस तरह से पका लेंगे हम। आलू के पीस आप चाहे तो थोड़े मोटे-मोटे चिप्स के जैसे भी काट सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगता है। और इस तरह हम थोड़ी देर ढक देंगे इसे, चूँकि बर्तन गर्म है उसमें ये और अच्छे से हो जाएगी। और अब हमारी ये भुजिया तैयार हो गई है। तो इसे आप पराठे के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए या रोटी के साथ खाइए। लगभग हर घर में इसका सुबह नाश्ते के टाइम तो ये बनता ही है। और दाल भात भुजिया तो बहुत ही फेमस है बिहार का। तो यूपी बिहार में ये सारी चीज़ें बहुत खाई जाती हैं। तो इस तरह से हम चावल निकाल लेंगे, दाल निकाल लेंगे पीली वाली, साथ में रखेंगे भुजिया। और ये हो गई तैयार बिहारी थाली हमारी। तो इसे आप लंच में सुबह शाम कभी भी खा सकते हैं। आप ऑफिस के लिए या बच्चों के टिफ़िन में भुजिया और पराठा भी दे सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसे बनाना भी बहुत आसान है। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर ऑन कर दें प्रेस करके। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और कमेंट करके बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं एक नई रेसिपी और नए वीडियो के साथ। अच्छा, एक काम करिए, कमेंट करिए कि किसके किसके घर में भुजिया बनती है और किसे किसे पसंद है। और कम से कम हफ्ते में दो दिन तो सभी खाते हैं।